तो शुरू करें तो आज हम बात करेंगे Mediatek की एक न्यू सी चिपसेट के बारे में, जिसका नाम है Mediatek Dimensity 720 और ये ऑफिशियली Mediatek ने अनाउंस कर दिया है और ये चिपसेट 20 से 15,000 के अंदर फ़ोनों में देखने को मिलेगा। और बताया जा रहा है इस चिपसेट में बहुत ही खास आपको स्पेक्स मिलेगा, जो कि आज की इस video में हम बात करेंगे और उसके साथ ही बात करेंगे ये चिपसेट कौन से स्मार्टफोन में आपको सबसे पहले देखने को मिलेगा, कौन से चिपसेट से ये बेटर मिलता है, कौन से चिपसेट से ये थोड़ा सा कमज़ोर आपको देखने को मिलता है। ओवरऑल इस चिपसेट की फुल इन्फॉर्मेशन आज के इस video में हम जानेंगे। और उससे पहले आपने अगर मुझे पहली बार देख रहे हो तो इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर देना और अगर video पसंद आए video को ज़रूर से एक लाइक कर देना। शुरुआत करते हैं इस चिपसेट की एनएम की टेक्नोलॉजी और आर्किटेक्चर से। ये चिपसेट आपको 64 बिट आर्किटेक्चर और 7 एन एम फिनफेट टेक्नोलॉजी में मिलता है और ये Mediatek की पहली चिपसेट है जो कि मिड सेगमेंट के अंदर आपको 7 एन एम की टेक्नोलॉजी मिलता है। तो 7 एन एम टेक्नोलॉजी होने के चलते इसमें आपको पावर एफिशिएंसी बहुत ही अच्छा आपको देखने को मिलेगा और इसी प्राइस सेगमेंट के अंदर 15,000 के अंदर Mediatek पहला ब्रांड हो जाएगा जिसके अंदर आपको 7 एन एम की टेक्नोलॉजी आपको देखने को मिलेगा। उसके साथ ही अगर हम इसकी सीपीयू के बारे में बात करूं, इसमें आपको टोटल 8 कोर देखने को मिलेगा, जिनमें से 4 कोर कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सिक्स में 2.0 गीगाहर्ट्ज़ तक क्लॉक मिलेगा और आपको 4 कोर कॉर्टेक्स ए फिफ्टी थ्री में 2.0 गीगाहर्ट्ज़ तक आपको क्लॉक देखने को मिलेगा। तो इसका जो परफॉर्मेंस होगा ये भी आपको बहुत ही अच्छा आपको देखने को मिलेगा। बात करें इसके जीपीयू के बारे में, इसमें आपको जो जीपीयू मिलेगा मान लीजिए कि आपको 72 के जीपीयू होगा एम पी फोर टेक्नोलॉजी के साथ और ये जो जीपीयू है ये आपको पबजी आराम से बहुत ही अच्छा खासा फ्रेम रेट के साथ बहुत ही अच्छा खासा इस चिपसेट में आपको देखने को मिलेगा। उसके साथ ही अगर हम इसकी कैमरा की सपोर्ट के बारे में बात करूं, इसमें आपको 16 प्लस 16 की डुअल कैमरा की सपोर्ट मिलता है। सिंगल आपको 64 एमपी तक का सिंगल कैमरा की सपोर्ट मिलता है। 4K camera को ये video को शूट कर सकता है 30 एफपीएस में। और उसके साथ ही अगर हम इसकी डिस्प्ले सपोर्ट के बारे में बात करूं, डिस्प्ले सपोर्ट ये 2K तक डिस्प्ले को सपोर्ट कर सकता है 60 एफपीएस तक और उसके साथ ही 90 हर्ट्ज की रिफ्रेश रेट ये अप टू को सपोर्ट कर सकता है। उसके साथ ही अगर हम इसकी और एक टेक्नोलॉजी के बारे में बात करूं, जो कि ये चिपसेट आपको 5G के साथ आएगा अंडर 15,000 के अंदर। अगर कोई फ़ोन आपको मिले जिसके अंदर 5G भी होगा, 7 एन एम की टेक्नोलॉजी होगा, जो कि बहुत ही अच्छा मिलता है। इसमें 5G का आपको अप टू स्पीड 2.16 Gbps तक देखने को मिलेगा डाउनलोड स्पीड और अपलोड स्पीड 1.5 Gbps तक देखने को मिलेगा। उसके साथ ही बात कर लें ये जो चिप आता है इसके अंतुतु के बारे में बात करें, इसका अंतुतु लगभग 3,50,000 के अराउंड इसका अंतुतु बताया जा रहा है। अभी तक तो ये चिपसेट लॉन्च नहीं हुआ है, लेकिन जो लीकर्स रूमर से पता चल रहा है, मैं आपको सिर्फ यही चीज़ बता सकता हूँ क्योंकि अभी तक मैंने इस चिपसेट को टेस्ट नहीं किया है। उसके साथ ही अगर हम इसकी और एडिशनल चीज़ के बारे में बात करूँ, जैसे कि रैम हो गया, रैम आपको L P D R फोर एक्स की रैम की सपोर्ट मिलता है, थ्री थ्री थाउजेंड आपको मेगाहर्ट्ज़ के आपको रैम की सपोर्ट मिलता है और उसके साथ ही अप टू ट्वेल्व जी बी तक का रैम की सपोर्ट इसमें आपको देखने को मिलता है। स्टोरेज टाइप आपको U F S two point zero की स्टोरेज टाइप मिलता है, तो इसमें अगर U F S three point zero मिलता है तो ज़्यादा वैल्यू प्रोवाइड करता है, लेकिन इसमें टू पॉइंट वन की आपको देखने को मिलता है। उसके साथ ही अगर हम इसकी और एडिशनल चीज़ के बारे में बात करें, जैसे ए आई हो गया, इसमें जो ए आई की टास्क होगा ये आपको बहुत ही अच्छा लेवल तक होगा और इसका जो परफॉर्मेंस होगा बहुत ही अच्छा लेवल तक हो जाएगा। उसके साथ ही अगर हम कंपेयर करूँ Mediatek की और कोई चिपसेट के साथ, जैसे पी सेवेंटी का फुल वर्जन के साथ अगर इसका कंपेयर किया जाए तो बहुत ही अच्छा निकल के आता है ये चिपसेट। और उसके साथ ही Mediatek G eighty, G ninety T, ये भी इससे भी ये बेटर मिलता है। तो आपको क्या लगता है ये अगर 15 से 20,000 के अंदर लॉन्च होता है तो आप क्या एक्साइटेड हो? आप नीचे कमेंट कर सकते हो। Qualcomm Snapdragon की जो चिप होता है Qualcomm Snapdragon 712 से भी ये बेटर मिलता है और Qualcomm Snapdragon 730 से ये थोड़ा सा कमज़ोर आपको देखने को मिलेगा। बात कर लेते हैं कौन से स्मार्टफोन में ये सबसे पहले आएगा, तो Realme की एक स्मार्टफोन पे ये सबसे पहले आपको देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना और अगर बैकग्राउंड में कोई भी नॉइज़ आपको मिले तो माफ़ कर देना, क्योंकि इसमें आपको बहुत ही ज़्यादा नॉइज़ हो सकता है। तो मिलता हूँ आपसे next video में, तब तक के लिए बाय बाय।